हेलो बच्चों, welcome to my channel RN GK Hub. आज हम देखने वाले हैं fln अंकुर वर्क बुक कक्षा- 3 विषय हिंदी का पाठ 5, जिसका नाम है धर पटक और मुंह पटक, सप्ताह 2 का संपूर्ण हल। तो आइए बच्चों, अपन सप्ताह 2 पाठ 5 का संपूर्ण हल देखते हैं। पर अभी आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, इससे आने वाले सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेंगे। ओके बच्चों, चलिए आइए देखते हैं अपन प्रथम दिवस। प्रथम दिवस में है मौखिक चर्चा आधारित लेखन। मौखिक चर्चा में आए शब्दों को बोर्ड से देखकर लिखना है। जैसे मैंने लिखा है खजूर का पेड़, हाथी, तालाब, हंसना आदि। पेज नंबर 2 है, मैंने हाथी का नाम सुंदर बताया, आप बताइए हाथी का नाम क्या हो सकता है आपके हिसाब से। तो आ, मैंने लिखा है इसमें भोलू। अब पठन बोध में देखिए, आप इसको पूरा अच्छे से पढ़िए। धर पटक और मुंह पटक का पूरा पाठ दिया हुआ है। उसके बाद आप प्रश्नों के आंसर दी, दीजिए। दोनों पहलवानों के नाम लिखिए। क्वेश्चन है दोनों पहलवानों के नाम लिखिए, तो आप लिख सकते हैं मुंह पटक और धर पटक। शब्द वाक पठन लेखन में दिया है। वाक को पढ़िए एवं लिखिए। हाथी तालाब का सारा पानी पी गया, तो ऐसा कैसा आपको उतारना है। लड़का पेड़ के नीचे बैठा है। वाक्यों को पढ़कर रेखांकित शब्द युग्मों से उचित विराम चिन्ह लगाकर लिखिए। दोनों के गांव आसपास थे। वह चलते चलते रुक गए। पहलवान में दमखम था। वह जोर जोर से चिल्लाई, माता पिता को की बात मानना चाहिए। तो यहाँ पे जितने भी शब्द युग्म शब्द हैं उनमें अपन को चिन्ह लगाना था, जो कि मैंने लगाया है, आप देखिए। अब धारा प्रवाह पठन में देखिए, बंदर को क्या मिला, उसमें क्या रखा था, तो आप लिखोगे बंदर को थैला मिला, उसमें दर्पण और मिर्ची रखी हुई थी। मिर्च का स्वाद कैसा होता है बच्चों, तो आप बता सकते हैं मिर्च का स्वाद तीखा होता है। हाथी के बारे में दो वाक्य लिखो। तो पहले है हाथी सब जानवरों से बलवान होता है, हाथी के दांत बहुत बड़े-बड़े होते हैं। और भी लिख सकते हो आप, हाथी की सूंड लंबी होती है, हाथी की पूंछ छोटी होती है, है ना। इस तरीके से आप और लिख सकते हो। अब दिवस 2 है, प्रथम दिवस पूरा हुआ आपका। 2 दिवस में देखेंगे मौखिक चर्चा में आए शब्दों को बोर्ड से देखकर लिखना है। व्यक्ति, जीव, कांवर, रास्ता आदि। प्रश्न नंबर 2 है, धरपटक दूसरे गांव पैदल जा रहा था। यदि आपको दूसरे गांव शहर जाना हो तो आप कैसे जाएंगे? तो आप लिख सकते हैं बस से या ट्रेन से जाएंगे। प्रश्न नंबर तीन है, हाथी के अलावा और कौन कौन से जानवर तालाब का पानी पीने आते होंगे? कोई तीन नाम लिखो। तो लिख दीजिए आप कोई भी नाम। मैंने यहाँ लिखा है हिरण, चीता, शेर। अब पठन बोध में देखिए, इसको पढ़िए आप, उसके बाद क्वेश्चन आंसर लिखिए। हाथी को मुंह पटक पर गुस्सा क्यों आ गया था? क्योंकि मुंह पटक तालाब का पूरा पानी पी गया था। दूसरा क्वेश्चन है, मुंह पटक दर पकड़ के गांव क्यों जा रहा था? धर पटक को सबक सीखने जा रहा था। अब शब्दवाक पठन में देखिए, शब्दों को पढ़िए और लिखिए। गांव, आंगन, पहुंच, बांध, दांत और यहाँ, इन सबको पढ़ना है। सब चंद्रबिंदु वाले शब्द हैं, इनको अपन को फिर लिखना भी है। प्रश्न नंबर दो है, शुद्ध वर्तनी वाले शब्दों को छांट कर लिखिए। डंडा, माँ, आंगन, कंधा, दांत, गांव, मतलब जिनके ऊपर चंद्रबिंदु अनुसार और नासिक लगे हुए हैं उनको अपन को छांट के लिखना है। अब धारा प्रवाह प्रश्न देखिए आप, मौखिक प्रश्न है, दर्पण का मतलब क्या होता है? तो आप लिख सकते हो शीशा होता है, आईना होता है। बंदर की आंखें क्यों झपक गईं? सूर्य की रोशनी के कारण बंदर की आंखें झपक गईं। लिखित प्रश्न है, बंदर ने दर्पण को अपनी ओर किया तो क्या लिखा, क्या दिखा? उसे एक बार बंदर फिर से दिखा। अब यह स्वतंत्र लेखन है, चित्र में दिखाई दे रहे जानवरों के नाम लिखिए। हाथी, जेबरा, कछुआ, बंदर आदि लिखना है। अब स्वतंत्र पठन है, आप लिखिए, अब आप लिखिए इस कहानी का नाम क्या है? सुंदर और बीरू। और इन पात्र, इनके पात्रों के नाम क्या है? सुंदर और बीरू। इस तरीके से आपके दो दिवस पूरे हुए बच्चों, आप अपन तृतीय दिवस देखते हैं। मौखिक चर्चा आधारित लेखन है। मौखिक चर्चा में आए शब्दों को बोर्ड से देख के लिखना है। हम्म, आपको शाला में कौन कौन से खेल खिलाए जाते हैं? जैसे खो खो खो, कुर्सी दौड़, चम्मच रेस आदि। कुछ खेल सामग्रियों के नाम लिखिए। गेंद, बल्ला, कैरम बोर्ड, फुटबॉल। पठन बोध है। लिखित प्रश्न है, धरपटक अपने साथ सत्तू की जगह खाने के लिए और क्या लेकर जा सकता था? तो आप लिखो केला, चना और फल। प्रश्न नंबर दो है, सत्तू गेहूं और चने के आटे से बनता है। गेहूं और चने के आटे से और क्या क्या बनाया जा सकता है? तो गेहूं और चने के आटे से पूड़ी बन जाएगी, रोटी बन जाएगी, हलवा बन जाएगा। इस तरीके से आप लिख सकते हैं। अब शब्दवाक पठन है, दिए गए शब्दों को बोलिए और इसी प्रकार की ध्वनि वाले शब्दों को लिखिए। तो जैसे पानी का नानी, झटपट का सरपट, हार का कार, चर्चा का खर्चा और रीता का सीता। अब प्रश्न नंबर दो है, दिए गए मुहावरों के अर्थ को सारी जोड़ियां बनाइए और फिर लिखिए।
तो ये जोड़ियाँ मैंने मिला दी हैं, आप इसको लिख सकते हैं। अब धारा प्रवाह पठन देखिए। पसीना छूट गया मुहावरे का अर्थ लिखिए। तो आप लिखो घबरा जाना। क्या लिखोगे? घबरा जाना। स्वतंत्र अभ्यास है, इसको पढ़ लीजिए। और सारे आप अपने शहर या गांव के किसी दूसरी जगह घूमने आने जाने पर रास्ते में आपको क्या-क्या दिखाई दिया, आपकी यात्रा से जुड़ी बातों को तीन चार वाक्यों में लिखिए। बहुत सारे पेड़ पौधे दिखाई दिए, मैदान में गाय घूम रही थी, बच्चे खेल खेल रहे थे। इस तरीके से आपको लिखना है। बरखा सीरीज की किताब पुस्तकालय को लेकर पढ़िए। तो पुस्तक का नाम क्या है? भोलू हाथी। और पुस्तक में आए किसी भी एक व्यक्ति, जानवर, वस्तु का नाम लिखो। तो मैंने लिख दिया हाथी। ठीक है बच्चों, ये आपके तीन दिवस पूरे हो गए। अब अपन चतुर्थ दिवस देखते हैं। चतुर्थ दिवस में भी मौखिक चर्चा पे आए शब्द लिखना है। हाथी, बंदर, भालू, हिरण आदि। पृष्ठ नंबर दो है, आप अपने घर को आसपास दिखने वाले जानवरों के नाम लिखिए। बकरी, भेड़, कुत्ता, बिल्ली। पठन बोध है, इसको पढ़ लीजिए आप। <clears throat> इन क्वेश्चनों के आंसर दीजिए। धर पटक की नींद कैसे टूटी? हाथी के धक्का मारने से। और प्रश्न नंबर दो है, आम अप, आप अपनी किसी यात्रा का वर्णन अपने शब्दों में लिखिए। तो मैंने लिखा है, हम सब महाकाल के मंदिर गए थे, वहाँ की यात्रा की, वहाँ बहुत आनंद आया, हम सबने मिलकर दर्शन किए, फिर एक साथ खाना खाया। चलिए अब शब्द वाक्य पठन देखिए। वाक्य बनाकर लिखिए। जब वह बाजार गया, जब बाजार वहाँ गया तो देखा दुकान बंद है। इस तरीके आपको वाक्य बनाने हैं। जब वह बाजार गई तो देखा नीता भी बाजार आई है। जब मैं खेलने गई तो देखा बबलू रो रहा है। जब मैं बगीचे में गई तो देखा माली आम तोड़ रहा है। जब मैं स्कूल में गई तो देखा प्रार्थना शुरू हो गई है। कितना बढ़िया है। अब चलिए आगे देखिए, प्रश्न नंबर दो है, वाक्यों को शिक्षक साथियों की मदद से पढ़िए और लिखिए। मेरे पास सत्तू की पोटली है, आपके पास दाल चावल और गेहूं की पोटलियां हैं, मतलब पोटली का पोटलियां। इस तरीके से अपन को एक वचन से बहुवचन करना है। ममता के घर बाहर एक मोटर गाड़ी खड़ी है, तो मैंने लिखा रेलवे स्टेशन में ढेर सारी रेलगाड़ियाँ आती जाती रहती हैं। मेरे पास हिंदी की पुस्तक है, मीना के पास हिंदी, अंग्रेजी और गणित की पुस्तकें हैं। यहाँ पे एक वचन और बहुवचन करना है। अब आगे देखते हैं, बंदर क्यों अकड़ रहा था? दर्पण को देखकर बंदर ने क्या सोचा होगा? बंदर को मार्ग में कौन कौन मिला? तो आप बता सकते हैं, बंदर को मार्ग में हिरण और भालू मिला। ठीक है, अब स्वतंत्र अभ्यास है। धर पटक और मुंह पटक पाठ के चित्र चित्र देखकर लगता है ये गर्मी का मौसम होगा। यदि आप सर्दी का मौसम होता तो धर पटक को अपने साथ क्या क्या सामान ले जाना पड़ता, सोच के लिखें। तो सर्दी में क्या ले जाते हैं बच्चों? स्वेटर, कंबल, रजाई आदि। अब स्वतंत्र पठन है, चित्र देखकर दो वाक्य लिखिए। बंदर शीशा देख रहे हैं, पक्षी पेड़ पर बैठे हैं। चित्र में हमको ये दिखाई दे रहा है। अब अपन दिवस पाँच देखेंगे। मौखिक चर्चा में आए शब्द हैं नमकीन, मीठी, खाना, भोजन आदि। अपनी पसंदीदा मिठाई का नाम लिखिए। तो मैंने यहाँ लिखा गुलाब जामुन। अब पठन बोध है, इसको पढ़ लीजिए आप लोग। यदि आपको धर पटक और मुंह पटक के नए नाम रखने को कहें तो आप क्या नाम रखेंगे? तो मैंने लिख दिया लटक झटक। अब प्रश्न नंबर दो है, इस कहानी के अनुसार आपको क्या लगता है, ताकत बड़ी है बुद्धि? तो आप लिखो ताकत, बुद्धि नहीं है यहाँ पे बड़ी, ताकत बड़ी है। शब्द वाक पठन लेखन गतिविधियां हैं। इन शब्दों को सही उच्चारण का साथ पढ़िए। झाड़ू, लड़ना, उखाड़ा, भड़कना, चिढ़ आदि। ठीक है। अब प्रश्न नंबर दो है, दिए गए मुहावरों का प्रयोग करके एक एक वाक्य बनाइए। जैसे पसीना छूटना, परीक्षा में पेपर देखकर पसीना छूट गया। मुंह की खाना, रमेश के सामने राम ने मुंह की खाई। चटकारे लेना, मैं आम चटकारे लेकर खाता हूँ। हाथ पाँव फूलना, मुंह पटक की बहादुरी सुनकर धर पटक के हाथ पाँव फूल गए। इस तरीके से अब अपन धारा प्रवाह पठन देखेंगे। कछुआ कैसे चल रहा था? कछुआ धीरे धीरे चल रहा था। खरगोश क्यों हार गया? क्योंकि वह एक जगह रुककर सो गया था। अब स्वतंत्र अभ्यास है, अपनी पसंद को किसी खाने की चीज़ का चित्र बनाकर उसका नाम लिखिए। तो मैंने यहाँ पे सेब का चित्र बना दिया है, उसमें आप रंग भी भर सकते हैं रेड कलर का। अब गप्पी किराना स्टोर है स्वतंत्र पठन में। गप्पी किराना स्टोर में आता है बच्चों, यहाँ कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं, इनके अपन को आंसर लिखना है। दिए गए होर्डिंग में किसके बारे में बताया गया है? तो आप लिखो किराने के बारे में बताया गया है। प्रश्न नंबर दो है, होर्डिंग में दिया गया पता किस शहर का है? तो हमने लिख दिया ग्वालियर। और अरहर दाल की कीमत क्या है? निन्यानवे रुपये। ठीक है बच्चों, अब श्रुतलेख है, शिक्षक द्वारा बोले गए शब्द जो आपके शिक्षक बोले वो आप लिखेंगे। इस तरीके से पाँच दिवस पूरे हुए। अब अपन छठवां दिवस देखेंगे। मौखिक चर्चा में आए शब्दों को बोर्ड से देखेंगे। टीवी, खेल, पहलवान, दो लड़कियों के बीच और कौन कौन से खेल खेले जाते हैं, कुश्ती, बैट बॉल, शतरंज, लूडो आदि। पठन बोध, सोहन गांव वालों को देखकर क्यों हंसा? क्योंकि उसने झूठ बोलकर गांव वालों को बुलाया था।
अब शब्द वाक्य पठन लेखन गतिविधियाँ हैं बच्चों, यहाँ पे ये शब्द दिए हैं, इनको अपन को अलग अलग लिखना है, एक जैसे तुकांत वाले शब्दों को इसमें मिलाना है। अब आगे देखते हैं अपन, ये कुछ मुहावरे दिए हुए हैं, इनको पूरा करना है। जैसे रोहित मोहित से चारों खाने चित्त हो गया, रोहित मोहित से चारों खाने चित्त हो गया, ऐसा कैसा इनको अपन को लिखना है। अब धारा प्रवाह पठन है, इस बार कोई क्यों नहीं आया। लिखित प्रश्न है, भेड़ चराने वाले का क्या नाम था? तो आप उत्तर में लिखिए सोन नाम था। मच्छर के साथ प्रति मिनट पढ़े गए शब्दों को समझ के साथ प्रति मिनट पढ़े गए शब्दों की संख्या, तो आप जितनी देर में पढ़ो उतना टाइम डाल दीजिए यहाँ पे। अब स्वतंत्र पठन है, इसमें एक सूचना पत्र दी, पटल दिया गया है, बोर्ड दिया गया है। सूचना बोर्ड को पढ़िए आप और लिखिए। सूचना में किसका आयोजन होने को बताया गया है? कविता पाठ का आयोजन। प्रश्न नंबर दो है, सभी बच्चों को कहाँ इकट्ठा होना है? सभागृह में। और प्रश्न नंबर तीन है, सूचना किसके द्वारा दी गई है? प्रधान अध्यापक के द्वारा दी गई है। अब ये श्रुतलेख है, शिक्षक द्वारा बोले गए शब्द वाक्य में लिखना है। तो बच्चों इस तरीके से आपका ये पाठ 5 मुंह पटक और धर पटक पूरा होता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, इससे आपको प्रत्येक क्लास के वीडियो मिलते रहेंगे। ओके बच्चों, थैंक यू.